आज इस्राइल एक अजहा देश है जिसने दुश्मना धे नाल की रहून दे वावजूद उना दे नाकद विच दाम कीता हुआ आज इसराइल दे जिक्र इसकार के है क्योंकि इसराइल दे ऊपर हमास ने हमला कीता है पार्त दे सुबा केरला दे नालोवी इस दा छोटा खेतर पल है इसराइल दा पर इस दे वावजूद इसराइल देश आज हर पकों दुनिया दे वड़े मुल्कां दे नाल टकर देंदे ली खड़ाया उना तो अगे भी है इसराइल दी खूफी अजनसी मुसाद दा सिर्फ जेकर जिकरी हो जावे ता दुश्मना दे पसीने छोड़ जान देने फिलहाल खालत नाजुक बने होया दोमा देशा दे विचाले इस दरम्यान पार सरकार ने इसराइल दे विच अपने नागरिकान दी हिफाज़त दे ली एडवाइजरी जारी कर देती है दिसे गया कि गयर जरुरी आवजाई तो बचना अते सुर्खी स्थानां दे नेडे रहन ली किहा गया है इस दे विच पार्ती दूतावास ने नागरिकानों चोकस रहन अते स्थान का अधकारियां दोरा जारी सारे सुर्ख्या़ प्रोट जनसी मीटिंग किती है जिस्तो बाद उनाने किहा इस्राइल दे नागरे को इजांग है आते आसी इसनू यकीनी तौर्दे उपर जितांगे दुश्मना नू इस दी कीमत चुकानी पेगी हमास वलों हमले दी शुरादे करीब पांज केंटे बाद नेतन याहू दा इव पहला हो इने अल जीरा दी रिपोर्ट दे मतावक ए रॉकेट रहाईशी हमारतां ते डिगे है हुन तक छेतों बाद लोकां दी मौत हो चुकी है हलांकि हमास ने एवी दावा केता है कि मर्न वाले दे विच ती इसराइली ने हमास दे फौजी कमांडर हैगे मौहमद डेफ इना दावा आंदा है कि हमला इसराइल वलों येरू शलम दी अल अकसा मज़िदी ब्यद्विदा बद्रा ले आ गया साल दोजार ती शुरातों ही इसराइल कवजे वाले वेस्ट बैंक अते पूरवी येरू शलम इलाके दे विच इसराइल ते फिलस्तिनिया विचका आर्तना अते हिंसा वधी हुई है इसे तरह दुनिया दी दूसरी वड़ी जांग दे विच एक वार मुर्त अमेरिका दा नाम देखनों मिलिया इस तो पहला रशिया ते युक्रेण दे विच जो कई भीनातों लड़ाईया चलिया हुई है जिसनों अमेरिका मदद दे रहा युक्रेण वल अमेरिका अंदर खाते हुन इसराइल दी वी मदद का रहा मारू हत्यारां तो लेके टेकनोलजी तक सब को जो महिया करवाया जा रहा है आखर इसराइल अते फिलस्तिन विचकार ए विवाद की हो है दरसल ए संगर्श जड़ा है मीडल इस्ट दे इस खेतर दे विच कटो कट सौ सालां तो चलदा रहा है वेस्ट बेंक गाजा पटी अते गोलान हाइट्स वरगे खेतरा नो लेके ए विवाद जड़ा है उचले होया पूर्वी येरुशलम समेत इना खेतरा दे फलिस्तिन दावा जड़ा उपना ठोगदा है इस दे नाल ही इसराइल येरुशलम ते अपना दावा छड़न दे ल इसराइल विरुदी समू है स्तंबर 2005 दे विच इसराइल ने गाजा पटी तों अपनियां फौजां वापस ले लियां सी फिर साल 2007 दे विच इस खेतरते केई पवंदियां लगा दीती है सन फिलस्तिन दा कहना है कि वेस्ट बैंक अते गाजा पटी दे विच एक सुतंतर फ फौजी ताकत दे कई कारणें दरसल जिना दे विच ओं कुझ जहे ने इस दियां फौजां दियां नीतियां बढ़ियां गियां इस देशवलों की हत्यार हो गया संगठन हो गया सयुक्त राजतों समर्थन हो गया इस दे विच शामल है इसराइल अपने सैनका नों पराण दावा भी कर दे हमास ने भी आखरकार हिमत कारी लई है कि इसराइल तों कबजे जड़े है छड़वाए जान हमास फिलिस्तिनी कटरपंथी इसलामिक जथे बंदियां दे विच सब तों वड़ी खाड को जथे बंदी है शायद इसे लिए एड़ी इसने हिमत किती ह हमास दा नाम जड़ा है इसलामिक रजिस्टेंट मूवमिंट दा संकेप है जो 1987 इसराइल वलों वेस्ट बंक ते गाजा पटी उपर कबजे तो बाद शुरू किती गी सी शुरुआ दे विच हमास ने दो मुख मकसद सी पहला सी कि इसराइल दे खिलाफ इस दे मिल्टरी व हमास सी कि समाज पलाई दे काम करने पर 2005 बाद फलिस्टीन दे राजदीतिक मामलें दे विच वी दखल अंदाजी करने शुरू कार देती सी हमास ने ते काफी सरगर्म भी होया सी ताहून मजूदा सामें जेकर देखा जावे ता फिलिस्टीन दे तकरीवन 90 फीस जड़े न हमास इसराइल दे उना हिस्स्यां दे विच अपना कब्जा करना चौँदाय जिते जादा तर फिलिस्टीन दे ने हमास नु तुर्की आते कतरा थो वी फंड मिल दे हमास दे इक नेता खालीद मेशाल नेता कतर दे विच अपना दाफ्तर भी खोले होया सी इनान हमास नु जटहे है हठ्धे आरते पैसे दी सप्लाइओ करता है। अर्ब दिश हमास ती इसली मदद कारें ले कि कदे इजराइल ने इना उन अक्खा कडियां सी। अर्ब देशा नो ता इसे करके जड़े है हून फ़ीज बाटेबे और अर्ब देश इकठा हुए है। ते हमास दी जड़ी है, वो हमायत कर रहे हैं, हमास जथे बंदी नू, यूरोपियन यूनियन, यूके, इसराइल, अमेरिका, आते हो के देशावलों, इसनू अतवादी ग्रूप करार देता गया, ता हुन चो दो, इसराइल दे उपर हमला होंदा है, ता इसराइल भी इसनू अतवादी हमला करार देता है,